Hello guys, welcome you to the Government Jobs Library YouTube channel. आज हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट और बेहतरीन अपडेट देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जैसे कि आपने थंबनेल रीड कर लिया हो, ये वीडियो अभ्युदय योजना के बारे में है। जो लोग अभ्युदय योजना को नहीं जानते उनको मैं बता दूं, यूपी के मुख्यमंत्री माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी ने अभ्युदय योजना लॉन्च करी है, जिसके तहत कोई भी गरीब परिवार का बच्चा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर सकता है, चाहे वो यूपी पीसीएस हो, चाहे वो यूपीएससी हो, चाहे वो जेईई हो या नीट हो, या फिर यूपी का कोई भी एग्ज़ाम या UP triple S C TET, कोई भी एग्ज़ाम हो, उसके तहत वो उसकी नौकरी की तैयारी कर सकता है। तो फ्रेंड्स, एकदम फ्री होने वाली है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में सारी महत्वपूर्ण बातें, रजिस्ट्रेशन तक कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। सो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि उत्तर प्रदेश, देखिए यहाँ पर है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने IAS, PCS, PCS, NDS, CDS, NEET और जेई जैसी महत्वपूर्ण प्रतियोगिता के लिए प्रशिक्षित करने के लिए स्थापना दिवस पर एक योजना शुरू की है। इस प्रस्ताव के अनुसार उन सभी छात्रों को मुफ्त कोचिंग दी जाएगी जो वित्तीय परिस्थितियों के कारण परीक्षा में प्रशिक्षित नहीं हो पाए थे। तो फ्रेंड्स, ये मेनली उन लोगों के लिए है जो गरीब वर्ग से आते हैं या किसी और जाति वर्ग से, जिन लोगों के पास तैयारी करने के लिए पर्याप्त पैसे नहीं हैं। तो योगी आदित्यनाथ जी ने इसका लॉन्च, इस योजना को लॉन्च किया है। ये अभी मंडल स्तर पर लॉन्च की गई है और कुछ टाइम बाद इसे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी लॉन्च किया जाएगा। मेनली अभी तक इसमें सिविल सर्विसेज के लिए बच्चों ने किया है और अभी तक सत्तानवे हज़ार बच्चों ने इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिया है फ्रेंड्स, और इसकी रजिस्ट्रेशन डेट 10 फरवरी से स्टार्ट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप भी जल्दी से रजिस्ट्रेशन करें। आगे हम बताते हैं कि इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है फ्रेंड्स, और जानते हैं कि इसका एलिजिबिलिटी क्रिया क्या है, क्राइटेरिया। तो आवेदक उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए। आवेदक के पास ज़रूरी प्रमाण पत्र जैसे आधार कार्ड, राशन कार्ड, प्रमाण पत्र आदि की उपलब्धता होनी चाहिए। पंजीकरण के लिए मोबाइल और ईमेल आईडी की आवश्यकता होगी। तो फ्रेंड्स, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी तो सबके पास होती है और ये सारे कोई इतने खास वो नहीं है, यानी कि ये वही डॉक्यूमेंट्स हैं जो हर एक हिंदुस्तानी नागरिक के पास होते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर दिखाते हैं आपको कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें सबसे पहले ये इस वेबसाइट पर जाना है, Abhyuday dot U P dot G O V dot in. इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया गया है, जिसके तहत जिस पर आप क्लिक करके डायरेक्ट यहाँ पर जा सकते हैं। फिर आप यहाँ पर देखेंगे हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी कुछ कहते हुए नजर आएंगे फ्रेंड्स। तो अगर आप सुनना चाहें तो आप सुन सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर इनका जो लोगो है इस पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर पहुँच जाएंगे जहाँ आपको रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पर आप इंग्लिश, हिंदी जो लैंग्वेज आपको पसंद हो उसे चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से नीचे आते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है पढ़ेगा उत्तर प्रदेश बढ़ेगा उत्तर प्रदेश, हर संभव प्रयास सफलता की ओर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बताया गया है आपको कि कैसे अप्लाई करना है। देखिए यहाँ पर हमने इंग्लिश सेलेक्ट की हुई है तो यहाँ पर इंग्लिश में आ रहा है। अगर आप हिंदी सेलेक्ट करते तो हिंदी में आता। You can apply for online and offline classes by following these steps, यानी कि आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही क्लासों के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर एग्ज़ाम सेलेक्ट करना होगा, फिर अपना फॉर्म फिलअप करना होगा, फिर अपने अकाउंट को वेरीफाई करना होगा, फिर उसके बाद आपके पास कंफर्मेशन आ जाएगा आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर। तो फ्रेंड्स <clears throat> चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है होम, जहाँ पर हमें फिर वहीं पर चले जाएंगे जहाँ वीडियो है योगी जी की। तो अब यहाँ पर यहाँ पर जाते हैं रजिस्टर नाउ, सबसे नीचे आएगा रजिस्टर नाउ, इस पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर आपको फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर आपको दिया गया है कि आपको किसकी तैयारी करनी है, किसके लिए आपको रजिस्टर करना है। तो यहाँ पर आप देखिए UP PSC, PCS और NDA, CDS, JEE, NEET, NEET और जो भी ये UP triple S C, TET या जो भी एग्ज़ाम है अदर, तो यहाँ पर हम इस पर कर लेते हैं अदर्स पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे डिटेलिंग मांगी गई है, तो ये एक जनरल डिटेल है। यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, कुछ भी डाल, जो आपका नाम है यहाँ पर आपको अपना नाम भरना है। जैसे मैंने डाला है अजय कुमार। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालनी है, जैसे जो भी ईमेल आईडी है आपकी, Ajay Kumar Singh at the rate Gmail dot com. यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर प्रोवाइड करना है। यहाँ पर आपको डिवीज़न सेलेक्ट करना है कि आप किस डिवीज़न से हैं। तो जैसे आगरा डिवीज़न कर लिया, मैं आगरा से हूँ मान लीजिए। यहाँ पर आपको अपनी क्वालिफ़िकेशन सेलेक्ट करनी है कि आपने किस क्वालिफ़िकेशन से भरा है। तो हमने किसी, हमने तो अदर के लिए भरा है, तो हम यहाँ पर कोई भी क्वालिफ़िकेशन सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मैंने ग्रेजुएशन सेलेक्ट किया है। आप जिस भी लेवल का फॉर्म भर रहे हैं आप उसका सेलेक्ट कीजिए। अब यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है कि आपको किस एग्ज़ाम की तैयारी करनी है। तो मैंने UP triple S C डाल दिया है। यहाँ पर पूछेगा कि रोल नंबर क्या है आपका। अगर आपने अप्लाइड किया है तो आपके पास रोल नंबर है तो वो डाल दीजिए, वरना इसे छोड़ दीजिए। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस फिल करना है, यहाँ पर एड्रेस डाल दीजिए। यहाँ पर एड्रेस डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है फ्रेंड्स। सबमिट होने के बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलेगा।
यहाँ पर सबमिट होने के बाद आपको ये लिखा हुआ दिखाया जाएगा you are now successfully enrolled, यानी कि आप इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद सक्सेसफुली एनरोल्ड कर चुके होंगे। और यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है after validating your registration details we will send your confirmation email to appear for online examination. यानी कि फ्रेंड्स, जितने भी बच्चों ने भरा है इस कोचिंग के लिए, उनके लिए ऑनलाइन एग्ज़ाम भी कराया जा सकता है। तो वो आपको जो डिटेल दी जाएगी वो आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर सेंड कर दी जाएगी। फ्रेंड, ये यूपी गवर्नमेंट का एक बहुत ही अच्छा स्टेप कह सकते हैं उन लोगों के लिए जो पढ़ना तो चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब की, पर कर नहीं पाते हैं पैसों की कमी की वजह से। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा स्टेप है, तो आप इस स्टेप का बहुत अच्छे से फ़ायदा उठाएं और इसमें रजिस्टर करें। और अगर आपको कोई कमी लगती है या आपको कोई दिक्कत है जिसमें आप रजिस्टर नहीं कर पा रहे हैं, तो फ्रेंड्स नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you friends. और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है फ्रेंड्स। Thank you friends.